Hello students, welcome to the class. हम लोग पढ़ रहे थे पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स के बारे में। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स में हम ऑलरेडी एम्ब्रियो फॉर्मेशन पढ़ चुके हैं, जिसमें कि हम लोग डाइकॉट्स में किस तरीके से एम्ब्रियो फॉर्मेशन होता है और मोनोकॉट्स में किस तरीके से होता है, ये दोनों चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फ्रूट फॉर्मेशन और सीड फॉर्मेशन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें फ्रूट और सीड फॉर्मेशन के बारे में, तो सबसे पहले हमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि फ्रूट किस पार्ट से डेवलप होता है प्लांट के और सीड किस पार्ट से डेवलप होता है। तो हम ये बात जानते हैं कि हमारे लिए यानी कि प्लांट के लिए जो चीज़ें सबसे ज़्यादा प्राइम इंपॉर्टेंट होती हैं वो होती है ओवरी, और ओवरी के अंदर जो है ओव्यूल होता है, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सेक होता है। ये सब चीज़ें हम पहले से जानते हैं, पहले से हम लोग ये चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे लिए यानी कि प्लांट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो पार्ट होता है फ्लावर का वो होता है ओवरी, और ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है और ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सेक होता है। तो ये पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बाकी के जो पार्ट होते हैं वो झड़ जाते हैं, वो शेड हो जाते हैं। कुछ केसेस में कुछ और पार्ट जैसे कि थैलेमस या सेपल्स रह जाते हैं, तो वो आगे चल के फ्रूट वगैरह के फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। वो एक अलग केस है जिसको हम पढ़ेंगे। पर जनरली क्या होता है, सिर्फ ओवरी ही इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ओवरी के अंदर ही हमारा एम्ब्रियो सेक होता है और उसके अंदर ही हमारा एम्ब्रियो होता है, जिससे कि आगे चल के प्लांट बनेगा। तो इसलिए ओवरी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है एक बार और जाइगोट बन जाता है, उसके बाद जाइगोट से फिर एम्ब्रियो बन रहा होता है। जब जाइगोट से एम्ब्रियो बन रहा होता है उसी दौरान हमारा जो ओवरी और ओव्यूल है उसमें भी चेंजेस आने शुरू होते हैं। सबसे पहले क्या होता है, एम्ब्रियो बन रहा होता है, एम्ब्रियो बनता है और उसी टाइम पे जो ओव्यूल होता है हमारा वो सीड में चेंज हो जाता है। ठीक है, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा एम्ब्रियो सेक के अंदर जाइगोट है वो तो हमारा चेंज हो जाता है एम्ब्रियो में, और जो हमारा ओव्यूल है वो चेंज हो जाता है हमारा सीड में। जैसे ही एम्ब्रियो बन रहा होता है तो सीड भी हमारा बन रहा होता है साइड बाय साइड, तो ओव्यूल से हमारा सीड बन जाता है। जब हमारा सीड बन रहा होता है तो इसके स्टिमुलस से जो हमारी ओवरी होती है वो अपने साइज से बहुत गुना बढ़ जाती है। ओवरी का जित-, जितना साइज होता है उससे कई गुना वो बढ़ जाती है और उससे फिर बन जाता है फ्रूट। तो इस तरीके से ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जाइगोट से हमारा एम्ब्रियो बनता है, ओव्यूल से हमारा सीड बनता है और ओवरी से हमारा फ्रूट बनता है। ठीक है, तो अब क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखनी है कि जो हमारा सीड होता है वो फ्रूट के अंदर होता है, क्योंकि ये चीज हमें ऑलरेडी पता है कि फ्लावर में ओव्यूल जो है वो ओवरी के अंदर होता है, तो उसी तरीके से जो सीड होता है वो फ्रूट के अंदर होता है। ये चीज हम वैसे भी जानते हैं। आपने बहुत सारे फ्रूट्स देखे होंगे, देखे होंगे जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एप्पल। एप्पल के अंदर आपने देखा है सीड्स होते हैं, आपने देखा है पपाया यानी कि पपीता जो होता है उसके अंदर भी बीज होता है यानी कि सीड होते हैं। इस तरीके से ज्यादातर जो फ्रूट्स होते हैं उनके अंदर सीड होते हैं। अब जैसे कि एक फ्रूट होता है चीकू, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर भी सीड्स होते हैं। मैंगो के अंदर भी इतना बड़ा सीड होता है। तो इस तरीके से फ्रूट्स के अंदर सीड पाए जाते हैं। तो फ्रूट के अंदर सीड पाए जाते हैं और सीड के अंदर एम्ब्रियो पाया जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि फ्रूट के अंदर सीड और सीड के अंदर हमारा एम्ब्रियो होता है। सबसे पहले हम लोग फ्रूट की बात करते हैं, उसके बाद हम लोग सीड की बात करेंगे और एम्ब्रियो की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो फ्रूट में क्या होता है, फ्रूट डेवलप होता है ओवरी से, ये चीज हमें पता है। तो जो ओवरी होती है वो अपने साइज से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और फिर उससे जो है हमारा फ्रूट डेवलप होता है। तो अगर हम बात करें फ्रूट की, तो फ्रूट में क्या होता है, जो हमारी ओवरी की आउटर वॉल होती है उससे ही हमारी फ्रूट की आउटर वॉल बनती है। तो जो फ्रूट की आउटर वॉल होती है उसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्प। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि फ्रूट की जो आउटर वॉल होती है उसको हम पेरिकार्प बोलते हैं। फ्रूट की आउटर वॉल को हम लोग पेरिकार्प बोलते हैं। तो ओवरी की जो आउटर वॉल होती है वो ही डेवलप हो जाती है फ्रूट के आउटर वॉल में और उसका नाम होता है पेरिकार्प। फ्रूट के बनने में प्लांट के यानी कि फ्लावर के किस पार्ट का कंट्रीब्यूशन है, इसके बेसिस पर फ्रूट को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है, जिसमें कि पहला जो टाइप है वो है ट्रू फ्रूट, दूसरा जो टाइप है वो है फॉल्स फ्रूट और तीसरा जो टाइप है वो है पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। हम ये बोल सकते हैं कि किस पार्ट ने पार्टिसिपेट किया उसके बेसिस पर तो हम सिर्फ दो पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हैं, पर वैसे जनरली अगर हम टाइप्स ऑफ फ्रूट की बात करें तो तीन टाइप के फ्रूट हम बोल सकते हैं। तो अगर हम सबसे पहले बात करें ट्रू फ्रूट की, तो, तो ट्रू फ्रूट्स कौन से होते हैं जहां पर सिर्फ ओवरी पार्टिसिपेट करती है in the formation of fruit, जहां पर फ्रूट सिर्फ ओवरी से बनता है उस टाइप के फ्रूट को हम लोग ट्रू फ्रूट बोलते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है हमारे पास टोमेटो।
तो जो टोमेटो होता है, टोमेटो एक ट्रू फ्रूट है क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ ओवरी ही पार्टिसिपेट करती है in the formation of fruit. अगर हम बात करें फॉल्स फ्रूट की, तो फॉल्स फ्रूट में थैलेमस जो है वो ओवरी के साथ पार्टिसिपेट करता है in the formation of fruit, यानी कि फ्रूट के फॉर्मेशन के टाइम पे थैलेमस भी उसमें इन्वॉल्व होता है। ठीक है, ओवरी के साथ साथ थैलेमस भी उसमें इन्वॉल्व होता है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि जो बहुत कॉमन है फ्रूट, जैसे कि एप्पल। एप्पल एक फॉल्स फ्रूट है। उसी तरीके से स्ट्रॉबेरी भी एक फॉल्स फ्रूट है। उसके त-, उसी तरीके से कैश्यू नट जो है वो भी एक फॉल्स फ्रूट है। ये जो सब है ये सब फॉल्स फ्रूट है। फॉल्स फ्रूट कैसे हैं ये लोग? क्योंकि यहाँ पर थैलेमस भी ओवरी के साथ होता है जब फ्रूट बन रहा होता है। अगर हम बात करें एप्पल की, तो एप्पल को हम जानते हैं कि एप्पल को अगर हम अंदर से इसका स्ट्रक्चर देखना चाहें तो क्या होता है एप्पल में। तो एप्पल की अगर हम बात करें तो एप्पल में आप देखते हैं कि यहाँ पर सीड्स होते हैं, है ना। हम जानते हैं कि बीच में ऐसे करके यहाँ पर एप्पल में सीड्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या होता है, इस तरीके से भी आपने इसमें स्ट्रक्चर एप्पल में देखा होगा अगर आप ध्यान से देखें तो। तो ये जो आउटर स्ट्रक्चर है ये थैलेमस है, ठीक है। तो ये जो आउटर स्ट्रक्चर है जिसकी वजह से जो एप्पल है उसमें फ्लैश है, वो फ्लैशी है, तो वो जो आउटर स्ट्रक्चर है, जो फ्लैश है वो एप्पल का जिसको हम खाते हैं वो थैलेमस है, ठीक है। और उसके बाद जो अंदर आप ये देख रहे हैं ये है हमारी पेरिकार्प, ठीक है, ये है हमारी पेरिकार्प अंदर। और ये पेरिकार्प की जो लेयर है इसमें तीनों चीजें हैं, इसमें एंडोकार्प भी है, इसमें मीजोकार्प है और इसमें एक्सोकार्प भी है। तो पेरिकार्प हम बोल रहे हैं, इस पेरिकार्प में तीनों लेयर्स होंगी, एंडोकार्प, मीजोकार्प और एक्सोकार्प। एक्चुअली क्या होगा, अंदर की तरफ इसमें एंडोकार्प होगी, एक लेयर होगी जो कि एंडोकार्प की होगी, और बाहर की तरफ मीजोकार्प और एंडोकार्प, एक्सोकार्प होगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसको टोटली मिला के हम लोगों ने बोला पेरिकार्प। तो थैलेमस होगा और थैलेमस के अंदर की तरफ होगा पेरिकार्प, यानी कि जो फ्रूट वॉल होती है, और उसके अंदर फिर हमारे पास सीड्स होंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, आपने एप्पल में देखा ही होगा। तो इसीलिए ही एप्पल एक फॉल्स फ्रूट है, क्योंकि यहाँ पर थैलेमस भी पार्टिसिपेट करता है in the formation of fruit. उसी तरीके से अगर हम बात करें स्ट्रॉबेरी की, तो स्ट्रॉबेरी के बारे में भी आप लोग जानते हैं, कुछ इस टाइप का स्ट्रॉबेरी होता है, है ना, आप लोग जानते हैं स्ट्रॉबेरी के बारे में। तो यहाँ पर देखो क्या होता है, ये जो हमारा एक्चुअल फ्रूट होता है स्ट्रॉबेरी में, यानी कि जो ओवरी से फ्रूट का पार्ट बना होता है वो बाहर की तरफ होता है और उसको हम एक्नीज कहते हैं। और जो अंदर की तरफ होता है, यहाँ पर इसके सीड्स होते हैं, तो ये जो अंदर की तरफ होता है ये होता है थैलेमस। तो हम ये बोल सकते हैं कि थैलेमस के बाहर की तरफ होता है स्ट्रॉबेरी में ट्रू फ्रूट। तो ये जो एक्नेज है ये हमारा ट्रू फ्रूट वाला हिस्सा है इसका, ठीक है। हम बोल सकते हैं जो एक्चुअली में जो फ्रूट है वो बाहर वाला हिस्सा है जो कि ओवरी से बना है, जिसको हम एक्नेज बोलते हैं, और अंदर की तरफ थैलेमस है। तो ये हमारा हो जाता है स्ट्रॉबेरी। उसी तरीके से जो कैश्यू नट होते हैं, जो काजू होते हैं, उसमें जो आप ये देखते हैं ना, जो हम खाते हैं जो हिस्सा, वो ही थैलेमस होता है, ठीक है। वो ओवरी से बना नहीं होता है, वो थैलेमस होता है। जिस हिस्से को हम काजू के खाते हैं वो थैलेमस होता है एक्चुअली में। तो इसी तरीके से फॉल्स फ्रूट इनको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें थैलेमस भी होता है ओवरी के साथ साथ। तो ये फॉल्स फ्रूट होते हैं, ऐसे ट्रू फ्रूट होते हैं जैसे कि टोमेटो। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट टाइप के फ्रूट पे। तो सबसे पहली बात मैंने आपको बताया था कि कौन सा पार्ट पार्टिसिपेट करता है, इसके बेसिस पर तो फ्रूट दो टाइप के हैं, ट्रू फ्रूट और फॉल्स फ्रूट। पर एक टाइप का और फ्रूट है जिसको हम पार्थिनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं। ये सीडलेस फ्रूट होते हैं। जो फ्रूट्स बिना फर्टिलाइजेशन के बनते हैं उनको हम लोग पार्थिनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं। यानी कि इसमें मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन नहीं हुआ, फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, ये बिना ही फर्टिलाइजेशन के बने हैं और ये इनको हम लोग क्या बोलते हैं, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट बोलते हैं। ये सीडलेस फ्रूट होते हैं क्योंकि जब जाइगोट ही नहीं बनेगा, एम्ब्रियो भी नहीं बनेगा, ना ही ओव्यूल से सीड बनेगा, तो इसलिए ये सीडलेस फ्रूट्स होते हैं पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। तो ये पार्थिनोकार्पिक फ्रूट विदाउट फर्टिलाइजेशन बनते हैं, सीडलेस होते हैं और इनका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है बनाना, क्योंकि आप जानते हैं बनाना में आपने कोई भी सीड नहीं देखा है क्योंकि वो पार्थिनोकार्पिक होता है। फ्रूट्स अगर हम ऑन the basis ये देखना चाहें कि वो फ्लैशी है या नहीं है, उसके बेसिस पर भी फ्रूट्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फ्रूट्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक हो सकते हैं हमारे ड्राई फ्रूट्स और एक हो सकते हैं हमारे फ्लैशी फ्रूट्स। फ्लैशी फ्रूट्स में जितने भी फ्रूट्स हम खाते हैं जो कि नॉर्मल होते हैं, जैसे कि एप्पल हो गया, मैंगो हो गया, बनाना हो गया, कितने भी हो गए, ये सब क्या है, ये हमारे फ्लैशी फ्रूट्स है क्योंकि इनमें कुछ फ्लैश प्रेजेंट है जिसको हम खाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें ड्राई फ्रूट्स की, तो ड्राई फ्रूट जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं, जैसे कि आ, हम बादाम बोल सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं अखरोट, या जितने भी ये सब चीज़ें हैं, ग्राउंड नट यानी कि मूंगफली, ये सब क्या है, ड्राई फ्रूट्स हैं क्योंकि इनमें फ्लैश नहीं है। तो इस तरीके से फ्रूट्स को हम इस बेसिस पर भी डिवाइड कर सकते हैं कि उनके अंदर फ्लैश है या नहीं। एक जो फ्रूट्स होते हैं जो हम जनरली खाते हैं वो हो गए हमारे फ्लैशी फ्रूट्स और दूसरे हमारे हो गए ड्राई फ्रूट्स।
अगर हम बात करें पार्थिनोकार्पिक फ्रूट की, तो पार्थिनोकार्पिक फ्रूट से कोई भी फायदा प्लांट को नहीं होता है, क्योंकि प्लांट का असली मकसद है फ्रूट को बनाने का कि ताकि वो सीड को प्रोटेक्ट कर सके एक तरीके से। तो सीड को प्रोटेक्ट कर सके और सीड को लंबे समय तक उसमें रखा जा सके, इसलिए ही फ्रूट बनाया जाता है प्लांट के द्वारा। तो अगर फ्रूट के अंदर सीड ही नहीं होगा तो फायदा क्या है? प्लांट को सीड की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है और सीड इसीलिए बनता है ताकि प्लांट की जनरेशन आगे जा सके, क्योंकि सीड के अंदर एम्ब्रियो होता है और एम्ब्रियो से नया प्लांट बनता है। तो पार्थिनोकार्पिक फ्रूट के अंदर सीड ही नहीं होता, इसलिए प्लांट के लिए वो किसी काम का नहीं है। तो इसलिए प्लांट कोशिश करता है कि फ्रूट्स जो बने वो सीड को प्रोटेक्ट करने के लिए बने और सीडलेस फ्रूट ना बने। जैसे ज़्यादातर जो प्लांट्स होते हैं उनमें सीड वाले फ्रूट्स ही बनते हैं। बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स भी होते हैं, ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके फ्रूट के अंदर बहुत सारे सीड्स होते हैं ना। आपने देखा होगा कुछ में तो एक दो सीड्स होता है, पर किसी में बहुत सारे सीड्स होते हैं। तो वो इसीलिए होते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा डिस्पर्जल उनके सीड का हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा जो उनकी पॉपुलेशन है वो बढ़ सके। तो ये तो बात हुई हमारी फ्रूट की। अब हम बात करते हैं सीड के बारे में। अगर हम बात करें सीड के बारे में तो हमें ये चीज़ पता है कि सीड ओव्यूल से डेवलप होता है। तो सीड ओव्यूल से कैसे डेवलप होता है, क्या-क्या चीज़ें उसमें होती हैं, हम ये जानते हैं। तो अगर हम बात करें सीड की, तो सीड हमें पता है ओव्यूल से बनता है। तो हमें ये चीज़ पता है कि ओव्यूल में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। ओव्यूल में हमें पता है कि न्यूसेलस होता है, बाहर इंटेग्यूमेंट्स होती हैं, दो इंटेग्यूमेंट्स भी हो सकती हैं, एक इंटेग्यूमेंट भी हो सकती है। इस तरीके से इंटेग्यूमेंट्स होती हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर यहाँ पर हमारे पास हीलियम होता है, माइक्रोपाइल होता है, माइक्रोपाइल होता है, माइक्रोपाइल होता है, यहाँ पे पोर होता है, ये यहाँ पे हमारे पास हीलियम होता है। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हमारे पास होती हैं और नीचे यहाँ पे न्यूज, अंदर यहाँ पे न्यूसेलस हमारा होता है। तो इस तरीके से काफ़ी चीज़ें होती हैं ओव्यूल में। और ओव्यूल जब सीड में चेंज होता है तो इन चीज़ों में कहीं ना कहीं चेंज, चेंज आता है और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि झड़ जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं। तो क्या होता है जनरली जब सीड बन रहा होता है ओव्यूल से तो उस टाइम पर न्यूसिलस जो है ड्राई हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। पर कुछ सीड्स ऐसे होते हैं जहां पर न्यूसिलस परसिस्ट करता है, यानी कि न्यूसिलस रह जाता है। तो कुछ ही सीड्स ऐसे होते हैं जहां पर रह जाता है। तो जो न्यूसिलस अगर रह जाता है सीड में तो, तो इसको हम लोग एक नाम से जानते हैं जिसको हम लोग बोलेंगे पेरिस्पर्म। तो ऐसे बहुत सारे प्लांट्स होते हैं जहां पर न्यूसिलस रह जाता है ओव्यूल जब बन रहा, ओव्यूल से जब सीड बन रहा होता है। इसका एग्जाम्पल है जैसे कि ब्लैक पेपर, ब्लैक पेपर या वाटर लिली, यहाँ पर क्या होता है कि न्यूसिलस रह जाता है, न्यूसिलस शेड नहीं होता, मतलब कि ये सूखता नहीं है और रह जाता है। इसका एग्जाम्पल ब्लैक पेपर और वाटर लिली है। पर ज़्यादातर क्या होता है, न्यूसिलस नहीं रहता है, न्यूसिलस ड्राई हो जाता है जब हमारा सीड बन रहा होता है।
ठीक है, तो उसके बाद ये जो हमारे इंटेग्यूमेंट्स हैं, इंटेग्यूमेंट्स हैं, इनमें भी चेंज आता है। जो हमारा आउटर इंटेग्यूमेंट होता है उसके जो सेल्स हैं वो एनलार्ज हो जाते हैं, बड़े-बड़े हो जाते हैं और डेड हो जाते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि इंटेग्यूमेंट जो है, जो आउटर इंटेग्यूमेंट है, उसके जो सेल्स होते हैं बड़े-बड़े हो जाते हैं, यानी एनलार्ज हो जाते हैं और डेड हो जाते हैं। और उसके साथ ही फिर ये जो इंटेग्यूमेंट होता है इसमें ये चेंजेस आते हैं और उसके बाद ये जो आउटर इंटेग्यूमेंट होता है ये बदल जाता है टेस्टा में। ठीक है, तो जो आउटर इंटेग्यूमेंट होता है वो बन जाता है टेस्टा और टेस्टा ही हमारी सीड कोट होती है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जो हमारा आउटर इंटेग्यूमेंट होता है ओव्यूल में, आउटर इंटेग्यूमेंट चेंज हो जाता है टेस्टा में, जो कि सीड कोट होती है। सीड की जो कोट है वो ही होती है टेस्टा। और जो हमारा इनर इंटेग्यूमेंट है ये चेंज हो जाता है हमारा टेगमेन में। तो इनर इंटेग्यूमेंट जो है वो चेंज हो जाता है टेगमेन में। तो ये भी बात आपको ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है कि इंटर, जो हमारा इनर इंटेग्यूमेंट है वो टेगमेन में चेंज हो जाएगा। देखिए जो आउटर इंटेग्यूमेंट है वो तो हमेशा ही टेस्टा बनाएगा, सीड कोट बनाएगा, पर ये जो इनर इंटेग्यूमेंट है ये कंडीशनल है। हो सकता है कई बार इनर इंटेग्यूमेंट टेगमेन बनाए और हो सकता है कई बार ना भी बनाए। वैसे भी जो हमारे ओव्यूल होते हैं ज्यादातर कभी उनमें दो इंटेग्यूमेंट होते हैं, कभी नहीं भी होते हैं, एक ये भी चीज है। और दूसरी चीज ये भी है कि कई बार इनर इंटेग्यूमेंट होते हुए भी वो टेगमेन में नहीं बदलता है। तो ये एक ऑप्शनल जैसी चीज हो गई, पर ये हमेशा ही होगी। आउटर इंटेग्यूमेंट हमेशा टेस्टा में चेंज होगा, जो कि हमारा सीड कोट होगा। ठीक है, तो उसके बाद ये सब चीजें होती हैं। और जब सीड बन रहा होता है तो सीड में माइक्रोपाइल जो हमारा पोर है वो रहेगा, इसमें सीड में भी एक छोटे पोर की तरह रहेगा, और जो हीलियम है वो एक लाइन की तरह हमारी सीड पर रहेगा। तो ये सब चीजें रह, रहती हैं वहां पर। ठीक है, सीड में भी ये सब चीजें रहती हैं। तो इस तरीके से फिर अब क्या होता है, ये जब चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं, साथ साथ में क्या होता है, जो हमारा ओव्यूल है उसके अंदर जो एम्ब्रियो है उसकी भी ग्रोथ कम हो जाती है, वो डोरमेंसी की तरफ जाने लगता है। तो ओव्यूल के अंदर जो हमारा एम्ब्रियो है वो भी डोरमेंसी की तरफ जाने लगता है और यहाँ पर ग्रोथ इनहिबिटर सिक्रीट होने लगते हैं, ग्रोथ इनहिबिटर आने लगते हैं, जिससे कि जो एम्ब्रियो की ग्रोथ है वो वहीं पर रुक जाती है कुछ समय के लिए और वो डोरमेंसी में चला जाता है। साथ साथ में जो वाटर कंटेंट है ओव्यूल का वो भी बहुत कम हो जाता है, वो सिर्फ 10 से 15% रह जाता है। तो इस तरीके से वाटर कंटेंट भी कम हो जाता है और ये बिल्कुल ड्राई स्टेट में पहुंच जाता है। वैसे भी आपने देखा होगा सीड में कोई वाटर नहीं होता, वो बिल्कुल ड्राई होता है और ज्यादातर छोटे कॉन साइज होते हैं वो, ठीक है, और ना ही उनसे कोई पेड़ पौधे निकल रहे होते हैं, तो इस वजह से वो इस वजह से नहीं निकलते क्योंकि एम्ब्रियो उस टाइम डॉर्मेंट स्टेट में चला जाता है। तो इस तरीके से जो है ये हमारा सीड होता है, यानी कि ओव्यूल से हमारा सीड बनता है। तो अगर अब हम सीड की बात करें तो सीड हमारे दो पार्ट्स में हम उनको डिवाइड कर सकते हैं। सीड्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, दो टाइप्स में हम लोग उस सीड्स को डिवाइड कर सकते हैं। पहला जो हमारा टाइप आता है वो आता है एक्स एल्बुमिनस और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स, और दूसरा जो टाइप आता है वो आता है एल्बुमिनस और एंडोस्पर्मिक सीड्स। ठीक है, तो पहला टाइप जो है वो है हमारा एक्स एल्बुमिनस और नॉन एंडोस्पर्मिक, और दूसरा आता है एल्बुमिनस और एंडोस्पर्मिक सीड्स। तो इसके बारे में बात करें, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एक्स एल्बुमिनस और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स के बारे में। तो देखो सीड्स में बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। जब एक वो सीड बन जाता है तो उसमें काफी चीजें होती हैं, उसमें सीड कोट होता है, उसमें कोटाइलिडन होता है, उसमें एंडोस्पर्म होता है, उसमें एम्ब्रियो एक्सिस होता है, इस तरीके से काफी चीजें होती हैं सीड में। तो अगर मैं एक डाइकोट सीड बनाना चाहूँ तो जैसे कि हम राजमा बना लेते हैं, ये एक राजमा है, ठीक है, राजमा एक क्या है, डाइकोट सीड है। तो जब राजमा को हम ऐसे ओपन करते हैं तो ये कुछ इस टाइप का होता है। तो ये इसके दो कोटाइलिडन्स होते हैं, ठीक है। और जब ये एक दूसरे से अटैच अगर रहते हैं, मैंने अलग अलग बना दिया, जब एक दूसरे से अटैच रहते हैं तो यहाँ पे एक एम्ब्रियो एक्सिस होता है, बाहर की तरफ एक सीड कोट होती है। तो इस तरीके से काफी चीजें होती है। माइक्रोपाइलर पोल भी, पोर भी होता है यहाँ पर, मतलब कि यहाँ पे हीलियम भी होता है, सब चीजें होती हैं, ठीक है। जो भी मैंने बताया वो सब चीजें सीड में होती हैं। तो अब सीड में एंडोस्पर्म है या नहीं, इस बेसिस पर हम लोग सीड्स को दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक नॉन एंडोस्पर्मिक और एक एंडोस्पर्मिक, ठीक है। एंडोस्पर्म के बारे में आपको ऑलरेडी पता होगा कि जो हमारा प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल था उससे हमारा एंडोस्पर्म बना था। फर्टिलाइजेशन के बाद प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल बना था और उससे फिर हमारा क्या हुआ था, एंडोस्पर्म बना था। एंडोस्पर्म एक टिश्यू होता है जिसका काम होता है नरिशमेंट प्रोवाइड करना ग्रोइंग एम्ब्रियो को। तो अगर सीड्स में एंडोस्पर्म प्रेजेंट है तो वो एंडोस्पर्मिक सीड्स हैं, यानी एल्बुमिनस सीड्स हैं। अगर सीड्स में एंडोस्पर्म प्रेजेंट है तो वो एंडोस्पर्मिक या एल्बुमिनस सीड्स हैं, और अगर नहीं प्रेजेंट है तो वो एक्स एल्बुमिनस और नॉन एंडोस्पर्मिक है। अब आप कहेंगे कि अगर वो एक नॉर्मल एंडोस्पर्मिक प्लांट है तो एंडोस्पर्म तो होना ही चाहिए, तो एंडोस्पर्म कहाँ चला गया? एंडोस्पर्म होता है, पर सीड की बात हम लोग करें, एंडोस्पर्म नॉर्मली था पर सीड बनते टाइम या सीड बनने के बाद है या नहीं, ये इस बेसिस पर है। एंडोस्पर्म बनेगा और नरिशमेंट भी वो प्रोवाइड करेगा एम्ब्रियो को, पर जब सीड बन जाएगा तब है या नहीं, उस बेसिस पर इसको डिवाइड किया गया है।
तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स की। तो ये वाले जो सीड्स होते हैं बेसिकली इसमें क्या होता है कि एंडोस्पर्म पूरी तरीके से कंज्यूम हो जाता है। सबसे पहले जब जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है तो उस दौरान जो ये हमारा एंडोस्पर्म होता है ये एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड कर रहा होता है। तो एंडोस्पर्म जो है पूरा कंज्यूम हो जाता है नरिशमेंट प्रोवाइड करने में एम्ब्रियो को, वो बचता नहीं है। साथ साथ में वो कोटाइलिडन्स में भी अपने फूड को ट्रांसफर कर देता है। तो इस वजह से जो हमारा एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं उनमें एंडोस्पर्म नहीं होता है, उसमें कोटाइलिडन्स जो होते हैं उनमें ही फूड रिजर्व रहता है। इस वजह से जो कोटाइलिडन्स होते हैं वो फ्लैशी होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। इसका जो एग्जाम्पल है वो है हमारा जो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया, ये जो हमारा राजमा है, ठीक है। तो ये बीन होते हैं, ये बीन टाइप के सीड्स होते हैं। तो ये जो हमारे एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं इनको हम बीन सीड्स भी बोलते हैं। ये बीन टाइप के सीड्स होते हैं। तो जितने भी ये हैं, जैसे कि हमारे चने हो गए या छोले हो गए, राजमा हो गया, ग्राउंडनट हो गया, ये सब क्या है, ये सब इसी टाइप के सीड है जिसको हम लोग बोल रहे हैं एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, क्योंकि इनके पास एंडोस्पर्म नहीं है और इनका जो फूड है वो कोटाइलिडन में रिजर्व है और इनके जो कोटाइलिडन है वो फ्लैशी है, ठीक है। आपने देखा होगा कि राजमा जो है उसके जो कोटाइलिडन है वो उनमें फ्लैश प्रेजेंट होता है, फ्लैशी होते हैं वो, तो उसी तरीके से फ्लैशी होते हैं ये, ठीक है। तो इनका जो एंडोस्पर्म होता है वो पहले ही कंज्यूम हो गया होता है, ठीक है। और वो क्यों कंज्यूम हो गया होता है, क्योंकि एम्ब्रियो को नरिशमेंट वो प्रोवाइड करता है और उसने फूड को ट्रांसफर कर दिया है किसमें, कोटाइलिडन्स में। तो अब ये जो, अ, एम्ब्रियो को फूड प्रोवाइड करने का जो काम करेंगे वो कोटाइलिडन्स करेंगे अब, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाले जो सीड्स होते हैं ये एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं और ये होते हैं डाइकॉट सीड्स, ये होते हैं हमारे डाइकॉट सीड्स। तो जो एक्स एल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स हैं वो डाइकॉट सीड्स होते हैं। फिर हम आते हैं नेक्स्ट टाइप में जो कि है एल्बुमिनस और एंडोस्पर्मिक सीड्स। तो ये जो एल्बुमिनस और एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं इनमें एम, जो एंडोस्पर्म होता है वो पूरी तरीके से यूज्ड अप नहीं होता है, पूरी तरीके से कंज्यूम नहीं होता है और वो प्रेजेंट होता है सीड में भी और वो ही नरिशमेंट प्रोवाइड करता है एम्ब्रियो को। तो यहाँ पर क्योंकि एंडोस्पर्म है तो जो कोटाइलिडन्स होते हैं वो रिड्यूस्ड होते हैं, या तो वो पेपरी टाइप के होंगे, पेपर टाइप के होंगे या रिड्यूस्ड होंगे, होंगे कोटाइलिडन्स पर रिड्यूस्ड होंगे। तो इस तरीके से होता है। यहाँ पर एंडोस्पर्म का काम है नरिशमेंट प्रोवाइड करना, इसलिए कोटाइलिडन्स थोड़े रिड्यूस्ड होते हैं। तो ये वाले जो टाइप के सीड्स हैं ये मेनली मोनोकॉट्स होते हैं, पर कुछ सीड्स डाइकॉट्स के भी ऐसे होते हैं जो कि एंडोस्पर्मिक होते हैं। तो कुछ डाइकॉट्स भी ऐसे होते हैं जिनके सीड्स एल्बुमिनस या एंडोस्पर्मिक हो सकते हैं, पर ज्यादातर इस टाइप के सीड्स हमें मोनोकॉट्स में देखने को मिलते हैं, या ये हम बोल सकते हैं कि जितने भी मोनोकॉट्स हैं उनमें सब में एंडोस्पर्मिक देखने को मिलता है, ठीक है। तो जितने भी मोनोकॉट्स हैं उनमें सब में एंडोस्पर्मिक सीड होता है, पर कुछ डाइकॉट्स भी ऐसे होते हैं जिनमें एंडोस्पर्मिक सीड होता है। अगर हम बात करें नॉन एंडोस्पर्मिक की, तो जो नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं तो वो डाइकॉट सीड्स ही होते हैं। तो हम ये नहीं बोल सकते कि सारे डाइकॉट सीड्स नॉन एंडोस्पर्मिक हो सकते हैं, पर ये बोल सकते हैं कि सारे नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स डाइकॉट्स होते हैं, ठीक है। और कुछ डाइकॉट्स एल्बुमिनस या एंडोस्पर्मिक भी हो सकते हैं। तो इस तरीके से ये तो बात आती है एक इंट्रोडक्शन की कि किस तरीके से सीड्स हमारे एल्बुमिनस और नॉन एल्बुमिनस होते हैं। अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में सीड्स के टाइप की कि कौन-कौन से सीड के टाइप होते हैं। जैसे कि बीन टाइप के सीड्स होते हैं, अनियन सीड्स होते हैं, मस्टर्ड का सीड होता है, ये सब अलग-अलग टाइप के होते हैं। ये कैसे डिफरेंट होते हैं और इनमें क्या-क्या चीज़ें होती है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और जो मैंने आपको चीज़ें समझाई हैं वो आपको समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है या फिर आपके पास कोई भी सजेशन है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और रेप्लिका World को सब्सक्राइब कीजिए।